हेलो दोस्तों, welcome to Studyuniverse Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 4 मई 2019 और यह हमारी 145वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको MpGK और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। आइकॉन में एक क्वेश्चन दिया गया है जो प्रीवियस डे का है, इसका आंसर आप टिक करके दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में केंद्र सरकार ने विद्युत वाहनों में किस रंग की नंबर प्लेट जारी की है? तो इसका सही ऑप्शन है ग्रीन रंग की, यानी हरे रंग की नंबर प्लेट विद्युत वाहनों के लिए केंद्र सरकार द्वारा जारी की गई है। इस नंबर प्लेट में पृष्ठभूमि हरे रंग की होगी जबकि वाहन का नंबर सफ़ेद रंग का होगा। इस तरह विद्युत वाहनों को भीड़भाड़ वाले इलाकों में निःशुल्क प्रवेश, हाईवे पर कम टोल टैक्स आदि लगेगा। दोस्तों, इसका मुख्य उद्देश्य 2030 तक भारत में 30% इलेक्ट्रिक वाहनों की हिस्सेदारी बढ़ाना है। तो ये केंद्र सरकार की फेज सेकंड की योजना है। तो इतना आपको विद्युत वाहनों के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में हॉकी india ने किसका नाम राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए प्रस्तावित किए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है इन चारों के नाम पी आर श्रीजेश, कंगुजम, अक्षदीप सिंह, दीपिका और चिंगलेसना सिंह। इन पांचों के नाम हाल ही में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए हॉकी india द्वारा प्रस्तावित किए गए हैं। दोस्तों, आपको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के बारे में बता दें, यह देश का खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान है। इसका पहला अवार्ड 1991 और 92 में दिया गया था और फर्स्ट विनर रहे हैं विश्वनाथ आनंदन। तो दोस्तों, इतना आपको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में भारत चीन सीमा व्यापार का 14वां संस्करण शुरू हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है सिक्किम। हाल ही में सिक्किम में भारत चीन सीमा व्यापार का 14वां संस्करण शुरू हुआ है। दोस्तों, इस अवसर पर दोनों देशों के अधिकारी और व्यवसायी शामिल होंगे। ये प्रतिवर्ष 1 मई से 30 नवंबर तक सप्ताह के 4 दिन किया जाएगा। दोस्तों, 44 साल बाद 2006 में इसे फिर से शुरू किया गया था। तो अब बात आई है सिक्किम की, तो आपको मैप में बता दें ये जगह है सिक्किम। सिक्किम की स्थापना 16 मई 1975 में की गई थी। यहाँ के गवर्नर हैं गंगा प्रसाद और मुख्यमंत्री हैं पवन चामलिंग।
सिक्किम की राजधानी है गंगटोक। तो दोस्तों, इतना आपको सिक्किम के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है तीन मई। हाल ही में तीन मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया गया है। तीन मई को प्रेस स्वतंत्रता के मौलिक सिद्धांत, दुनिया में प्रेस की आज़ादी का मूल्यांकन करने यह दिवस मनाया जाता है। दोस्तों 2019 में विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस की थीम थी मीडिया फॉर डेमोक्रेसी। दोस्तों, आपको बता दें उन्नीस सौ तिरानवे में इस विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस की शुरुआत यूएन द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कहाँ आठवीं Asian youth women handball championship का आयोजन किया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है जयपुर। जयपुर में आठवीं Asian youth women handball championship का आयोजन किया जाएगा। इस प्रतियोगिता में 10 टीमें हिस्सा ले रही हैं। इसका आयोजन 21 से 30 अगस्त के बीच जयपुर में किया जाएगा। दोस्तों, साउथ कोरिया पिछले सात संस्करणों में सबसे ज़्यादा जीत हासिल की है। तो इतना आपको इस चैंपियनशिप के बारे में याद रखना है। हाल ही में कौन सी आईआईटी एशिया की 50 विश्वविद्यालयों में शामिल हुई है? तो इसका सही ऑप्शन है आईआईटी इंदौर। हाल ही में आईआईटी इंदौर एशिया की 50 विश्वविद्यालयों में शामिल हुई है। दोस्तों, अब बात आई है आईआईटी इंदौर की, तो आपको इसके बारे में बता दें, इसका full form Indian Institute of Technology of Indore है। इसका मोटो है ज्ञानम सर्वजन हिताय। आईआईटी इंदौर की स्थापना 2009 में की गई थी और इसके डायरेक्टर हैं प्रदीप माथुर। तो दोस्तों, इतना आपको आईआईटी इंदौर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में सीके सरवटे टूर्नामेंट आयोजित किया जा रहा है? तो इसका सही ऑप्शन है sagar. sagar जिले में सीके सरवटे क्रिकेट टूर्नामेंट आयोजित किया जा रहा है। दोस्तों, सीके सरवटे को चंदू सरवटे और चंद्रशेखर त्र्यंबक सरवटे के नाम से भी जाना जाता था। दोस्तों, तो उन्नीस सौ तिरासी में कपिल देव की टीम चुनने वाले चयनकर्ताओं में से एक थे सीके सरवटे। इनका जन्म Madhya Pradesh के sagar जिले में हुआ था। दोस्तों, लास्ट विकेट के लिए दो सौ उनचास रनों की पार्टनरशिप इन्होंने बनाई थी, जो आज भी एक रिकॉर्ड है। दोस्तों, इनका निधन 2003 में इंदौर में हुआ था और ये ट्रॉफी एमपी क्रिकेट एसोसिएशन द्वारा आयोजित की जाती है।
दोस्तों, अब बात आई है sagar जिले की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट sagar के बारे में बता दें। Madhya Pradesh का प्रथम विश्वविद्यालय जिसे डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता है, यह sagar में ही स्थित है। दोस्तों, इसकी स्थापना 1946 में डॉक्टर हरि सिंह गौर ने की थी। Madhya Pradesh का दूसरा पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज sagar में ही स्थित है, पहला है इंदौर में। दोस्तों, नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य और Madhya Pradesh का प्रथम फॉरेंसिक लैब sagar में ही बनाई गई है। दोस्तों, एरण में प्रथम लिखित साक्ष्य प्राप्त होता है सती प्रथा का। दोस्तों, स्टेनलेस स्टील कारखाना और पद्माकर समारोह sagar में ही मनाया जाता है। तो इतना आपको sagar जिले के बारे में याद रखना है। Next question, ICC T twenty cricket ranking में कौन सी टीम पहले स्थान पर है? जिसका सही ऑप्शन है Pakistan. Pakistan ICC T twenty ranking में पहले स्थान पर है। सेकंड पर है साउथ अफ्रीका और थर्ड पर है इंग्लैंड। वहीं अगर भारत की बात की जाए तो भारत को तीन स्थान का नुकसान हुआ है और अब पाँचवें नंबर पर पहुंच गया है। दोस्तों, अब बात आई है आईसीसी की, तो आपको इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें। आईसीसी ने पहली बार 80 टीमों की रैंकिंग जारी की है। आईसीसी का full form international cricket council होता है। इसकी स्थापना 15 जून 1909 में की गई थी। हेडक्वार्टर दुबई यूएई में है और चेयरमैन है शशांक मनोहर, जो आईसीसी के सीईओ हैं मनु साहनी और मेंबर कंट्री हैं 105। दोस्तों, आपको आईसीसी का मोटो याद रखना है। इसका मोटो है क्रिकेट फॉर गुड। तो दोस्तों, इतना आपको आईसीसी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में मतदान प्रतिशत बढ़ाने पौधारोपण किया गया है? जिसका सही ऑप्शन है दमोह। हाल ही में दमोह में मतदान प्रतिशत बढ़ाने पौधारोपण किया गया है। छात्र क्रांति दल द्वारा यह पौधारोपण कर अधिक से अधिक मतदान करने की गुजारिश की गई है। दोस्तों, अब बात आई है दमोह की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट दमोह के बारे में बता दें। दमोह sagar संभाग का एक जिला है और जिसे पीतल नगरी के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, बांदकपुर में भगवान शिव का प्रसिद्ध मंदिर है और कुंडलपुर में जैन तीर्थ स्थल है जहां पर आदिनाथ विराजमान है। दोस्तों, रानी दुर्गावती अभ्यारण्य यहीं पर स्थित है। आपको बता दें, दमोह में पशु बाजार का मेला लगता है। तो दोस्तों, इतना आपको दमोह जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में भव्य शनिचरा मेला लगाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है मुरैना। हाल ही में मुरैना में भव्य शनिचरा मेला लगाया गया है। मुरैना के ऐती पर्वत पर शनिचरी अमावस्या पर यह मेला लगाया जाता है। लोगों की भीड़भाड़ देखते हुए इस बार रात में शनि देव के दर्शन किए जा सकेंगे, ऐसी व्यवस्था जिला प्रशासन ने की है। दोस्तों, अब बात आई है मुरैना की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट मुरैना के बारे में बता दें। मोरों की बहुतायत के कारण इसका नाम मुरैना पड़ा है। दोस्तों, चंबल क्वारी असन जिले में प्रवाहित होने वाली प्रमुख नदियां हैं। नागाजी का मेला यहीं पर लगता है। बामनौर में औद्योगिक विकास केंद्र और कोलारस में चीनी मिल स्थित है। दोस्तों, लीखीराज गुफाएं, चंबल राष्ट्रीय उद्यान और घड़ियाल अभ्यारण्य ये सभी मुरैना में ही स्थित हैं। तो दोस्तों, इतना आपको मुरैना जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में लॉन्च हुई क्रिकेटर शाहिद अफरीदी की आत्मकथा का नाम क्या है? तो इसका सही ऑप्शन है गेम चेंजर। हाल ही में लॉन्च हुई क्रिकेटर शाहिद अफरीदी की आत्मकथा का नाम है गेम चेंजर। दोस्तों, अफरीदी एक पाकिस्तानी क्रिकेटर हैं और इन्होंने बहुत से इंटरनेशनल रिकॉर्ड बनाए हैं। आपको बता दें, इन्होंने फरवरी 2017 में वर्ल्ड क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। तो इतना आपको शाहिद अफरीदी की आत्मकथा के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वन भूमि का अधिकार देने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है Madhya Pradesh. Madhya Pradesh वन भूमि का अधिकार देने वाला देश का पहला राज्य है। दोस्तों, अब बात आई है Madhya Pradesh की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह Madhya Pradesh को दर्शाती है। Madhya Pradesh की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ और Madhya Pradesh की राजधानी है भोपाल। तो दोस्तों, इतना आपको Madhya Pradesh के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों, कल हम आपके साथ फिर Madhya Pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, हैव अ नाइस डे।